हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं यूज़ करने वाली हूँ, देखिए इस तरीके से आ, मेरे पास एक ब्लाउज़ पीस पड़ा हुआ था वेस्ट, तो प्लेन कपड़े का भी आप बहुत ही प्यारा बैग बना सकते हैं। तो बहुत ही आ, अच्छे साइज़ का मैं आपको बैग बताने वाली हूँ। सिंगल कट लगाने वाले हैं और सिंगल कट से हम बनाने वाले हैं, देखिए इस तरीके का बैग। तो बहुत अच्छा साइज़ बनता है, ना तो बहुत छोटा साइज़ है ना बहुत ज़्यादा बड़ा साइज़ है, बिल्कुल मीडियम साइज़ का बना है। आप जब इसे बनाएंगे तो बनाने के बाद आपको भी ये बैग बहुत पसंद आने वाला है, क्योंकि इसका साइज़ बहुत परफेक्ट बना है। एक ज़िपर पॉकेट हमने इसमें आगे की तरफ लगाई है और एक पॉकेट हमने इसमें पीछे की तरफ लगाई है। अभी मैं नाप के आपको इसका साइज़ भी बता दूंगी कि रेडी हमारे पास क्या बना है। तो दो पॉकेट्स हो गई, काफ़ी अच्छा वाइड इसका हमारा बेस बनता है देखिए। और साइड्स इसमें आपको अलग से बनाने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली हमने जो कट लगाया है उससे इसकी साइड्स बन जाती हैं। ऊपर की तरफ मैंने इसमें दो रनर डाले हैं और अंदर की तरफ से वाइड ओपनिंग के साथ ये देखिए बहुत ज़्यादा स्पेस है, काफ़ी अच्छे साइज़ का ये बैग मेरा बनके तैयार हुआ है। तो बहुत simple और easy तरीके से simple एक रेक्टेंगल पीस लेके उसमें कट लगा के हमने बनाया है। अगर आप चाहें तो इसे बिना ज़िप के भी बना सकते हैं, वो भी मैंने वीडियो में आपको बताया हुआ है कि अगर आप इसे बिना ज़िप के बनाना चाहते हैं तो बिना ज़िप के या ज़िप के साथ कैसे बना सकते हैं। तो इसकी लंबाई देखिए अप्रॉक्सीमेट हमारे पास आई है 12.5 इंच और इसकी विड्थ है अप्रॉक्सीमेट 14 इंच। तो काफ़ी अच्छे साइज़ का बनता है ये देखिए। और यहाँ बेस से भी दिखा देती हूँ आपको। तो बेस से हमारी देखिए इसकी विड्थ आई है अप्रॉक्सीमेट 6 इंच। तो बहुत ही simple और easy तरीके से आज हम इसे बनाने वाले हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा और अगर आप इस बैग को, वीडियो को देख के बैग को ट्राई करते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपका बैग कैसा बना। तो चलिए simple, easy और आसान तरीके से हम इस प्यारे से बैग को बनाना सीखते हैं। तो किसी भी प्लेन कपड़े से आप बना सकते हैं, उसके साथ कोई थोड़ा सा मैचिंग कपड़ा लेके इस बैग को रेडी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जिस भी कपड़े में से आपने बनाना है देखिए इस तरीके से एक रेक्टेंगल पीस, नीचे कोई भी लाइनिंग के लिए कपड़ा, बीच में राइस बैग। ये मैंने लिया है 20 इंच इंटू 31 इंच का रेक्टेंगल पीस। उसके बाद देखिए उस पर सिलाई लगा ली है और लाइनिंग वाले पीस को थोड़ा सा मैंने एक्स्ट्रा लिया था क्योंकि कई बार सिलाई करते हुए छोटा हो जाता है। उसके बाद हमने एक्स्ट्रा कट कर लिया है। अब आपको क्या करना है, देखिए यहाँ से हमें लगाना है सेंटर पॉइंट का निशान। इसके बाद हम यहाँ पे स्ट्रैप के लिए निशान लगाएंगे। तो दोनों तरफ से देखिए यहाँ पे हमने सेंटर पॉइंट का निशान लगा लिया है। तो चलिए स्ट्रैप बना लेते हैं। तो दो पीसेस मैंने लिए हैं, ये मैंने लिया है 3 इंच और इसकी लंबाई ली है 19 इंच। स्ट्रैप की लंबाई अगर आप चाहें तो अपने हिसाब से बड़ी भी कर सकते हैं। उसके बाद बीच में आपको रखनी है राइस बैग की पट्टी और इसे फोल्ड करते हुए आपको सिलाई लगा के रेडी कर लेना है। तो दोनों स्ट्रैप को हम रेडी कर लेते हैं।
स्ट्रैप दोनों रेडी होगी तो चलिए स्ट्रैप को ज्वाइन कर लेते हैं। तो जो हमने सेंटर पॉइंट का निशान लगाया था, उस सेंटर पॉइंट से आपको दोनों तरफ़ निशान लगाना है थ्री थ्री इंच का। और जैसे स्ट्रैप हम इस तरफ़ लगा रहे हैं, वैसे ही सेम मेजरमेंट्स के साथ आपको दूसरी तरफ़ भी लगाने हैं। तो दोनों स्ट्रैप को हम ज्वाइन कर लेते हैं सिलाई मशीन से। स्ट्रैप ज्वाइन हो गई हमारी, अब हम इसे फोल्ड कर लेते हैं और हम इसका बेस कटिंग करेंगे। तो बिल्कुल परफेक्ट कटिंग हो, आपका बिल्कुल भी हिले नहीं, फिनिशिंग के साथ बने तो आप इसे पिनअप करके कीजिएगा। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से पिनअप कर लिया है, अब हम इसका बेस कट करेंगे। तो बेस हम यहाँ पे कट कर रहे हैं 2.5 इंच इंटू 2.5 इंच का। स्क्वायर आपको कट करना है दोनों बॉटम की तरफ़ से। इससे हमारी साइड और बॉटम दोनों इसी में इकट्ठे बन जाएँगे। सेम ऐसे ही दोनों तरफ़ हमने निशान लगा लिया, अब आप इसे कट कर लीजिए। तो देखिए हमने कट कर लिया, अब दोनों पिंस निकाल लेते हैं और दोनों साइड वाली सिलाई लगाएँगे। तो ये हमारा हो गया, साइड पे रखते हैं, पहले हम पॉकेट्स बना लेते हैं। तो पॉकेट बनाने के लिए देखिए बीच में राइस बैग डाल के दो पीसेस मैंने रेडी किए हैं। तो एक मैं ज़िपर पॉकेट बना रही हूँ, एक normal pocket thirteen inch into nine point five inch. अगर आप चाहें तो दोनों पॉकेट को ज़िपर की तरह बना सकते हैं। मेथड सेम है फॉलो करने का। तो एक पॉकेट को मैंने फ़ोल्ड किया और सिलाई लगा ली। दूसरी वाली जो पॉकेट है उस पर ज़िप लगा लेते हैं। तो ज़िप लगाने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ से वन इंच पे हमें कट लगाना है। तो वन इंच पे पहले हम पूरा निशान लगा लेते हैं और उसी निशान पे आपको कट कर लेना है। तो चलिए अब ज़िप लगाते हैं। तो ज़िप हमें लेनी है, ये देखिए ज़िप मैंने ली है टेन इंच की और ज़िप को हमें साइडों से कपड़े की पट्टियों से फिनिश करना है। तो दो पट्टियाँ एक तरफ़ के लिए और दो एक तरफ़ के लिए। आ, ये मैंने ली है two inch, two point five inch. अब इस तरीके से रखना है और ऊपर की तरफ़ आपको सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद दूसरी तरफ़ को पलटना है और देखिए जैसे मैं निशान लगा रही हूँ मार्कर से, वैसे ही आपको इस पर सिलाई लगानी है उसी निशान के ऊपर, बिल्कुल ज़िप की सीध में। देखिए देखिए हमने सिलाई लगा ली। अब एक्स्ट्रा बिल्कुल इसी शेप में आप सीधी कट कर लीजिए और जैसे इस तरफ से फिनिश किया है दूसरी तरफ से भी इसे आ, कपड़ा लगा के फिनिश कर लीजिए। तो ज़िप हमारी फिनिश हो गई। तो चलिए ज्वाइन कर लेते हैं। तो ज़िप की सीधी तरफ जहाँ पे रनर है सीधी तरफ अंदर की तरफ और यहाँ पे पूरा लंबाई में आपको सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगा ली, फिर आप इसे पलट लीजिए और पलटते हुए इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा लीजिए। अब दूसरी तरफ का पीस आपको ज्वाइन करना है, वन इंच का जो कट किया था ऊपर रखना है और सिलाई लगानी है, उसके बाद पलटते हुए टॉप स्टिच लगा लेना है। तो हमारी पॉकेट देखिए रेडी हो चुकी है। तो चलिए एक्स्ट्रा कट कर लेते हैं साइडों से और अपनी पॉकेट को अब ज्वाइन करते हैं मेन पीस के साथ।
तो दोनों पॉकेट रेडी हो गई, तो चलिए ज्वाइन कर लेते हैं। तो ये हमने ले लिया। तो सेंटर पॉइंट वाले निशान को रेफरेंस लेते हुए चलेंगे, यहाँ से थ्री इंच का निशान लगाएँगे। पॉकेट को आपको रखना है, पॉकेट का भी सेंटर पॉइंट ले लीजिए ताकि बिल्कुल सेंटर में लगे आपकी पॉकेट। तो सेंटर पॉइंट को सेंटर पॉइंट से देखिए हम मिलाते हुए रखेंगे। ऊपर की तरफ से फोल्ड कर लेना है। इस पॉकेट को हम चारों तरफ से फोल्ड करेंगे और यहाँ पे हम स्टिच कर लेंगे। बस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, वो मैं अभी बता देती हूँ आपको। तो ये हमने ऊपर की तरफ से फोल्ड कर लिया, उसके बाद यहाँ साइड से भी फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करते हुए चारों तरफ हम इसको फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेंगे। अब यहाँ से आपको ध्यान रखना है कि यहाँ से आपका 1.5 इंच का डिस्टेंस छूटना चाहिए दोनों तरफ से पॉकेट के साइड से, क्योंकि हमें बेस की और साइड वाली सिलाई लगानी है इसमें बाद में। तो यहाँ से दोनों तरफ से 1.5 इंच का डिस्टेंस छोड़ते हुए जितना भी एक्स्ट्रा है उसे देखिए इस तरीके से अंदर की तरफ करते हुए हमने सिलाई लगा ली है। तो देखिए हमारी ज़िपर पॉकेट अटैच हो चुकी है। बस इस डिस्टेंस का ध्यान रखिएगा, यहाँ से 1.5 इंच होना चाहिए दोनों तरफ से। तो चलिए सेम मेज़रमेंट के साथ आपको दूसरी पॉकेट भी लगानी है। बिल्कुल वैसे ही करना है। ऊपर से आपको पहले सेंटर पॉइंट लेना है, उसके बाद आपको ऊपर से थ्री इंच का निशान लगाना है जैसे हमने पहले लगाया था। और बिल्कुल पॉकेट को रखते हुए इसे आपको तीन तरफ से फोल्ड कर लेना है, क्योंकि ऊपर की तरफ से ओपन रहेगा तो बाकी इसे तीन तरफ से हम फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेंगे। और सेम वैसे ही साइड से जो हमारा डिस्टेंस छूटा था यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा लेंगे और यहाँ से वैसे ही आपका डिस्टेंस छूटना चाहिए 1.5 इंच का। तो चलिए हम सिलाई लगा लेते हैं। अब दो पट्टियाँ लेनी है आपको ऊपर की तरफ से फिनिश करने के लिए। ये मैंने ली है दो इंच की पट्टी, ये मैंने ब्लाउज़ पीस में से ही ली है। लंबाई में रखते हुए देखिए इस तरीके से आपको सिलाई लगा लेनी है। तो हम इसे पूरा फिनिश कर लेंगे। अगर आप इस बैग को टॉप पे ज़िप नहीं लगाना चाहते तो आप इस तरीके से भी इसे यूज़ कर सकते हैं। तो हमने सिलाई लगा ली। अब इसे दूसरी तरफ को पलट लीजिए और इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा लीजिए। तो दोनों तरफ हम टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो अगर आप ज़िप लगा रहे हैं तो भी आपको इसे फिनिश करना है, अगर नहीं लगा रहे हैं तो भी आपको फिनिश करना है। तो देखिए दोनों तरफ हमने टॉप स्टिच लगा लिया। अब अंदर की तरफ से इसे फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेंगे दोनों तरफ। तो देखिए दोनों तरफ हमने सिलाई लगा ली। तो ये हमारा इस तरीके से रेडी हो गया पॉकेट के साथ सिंपल रेक्टेंगल पीस। अब आपको क्या करना है, देखिए दोनों साइड में सिलाई लगानी है। उसके बाद दोनों साइड के जो रफ एजेस हैं उसे हम लाइनिंग वाले कपड़े से फिनिश कर लेंगे। तो दोनों तरफ से हमने फिनिश कर लिया। तो चलिए अब इसका बेस बना लेते हैं। तो यहाँ से पकड़ना है देखिए आपको और पूरा इस पर सिलाई लगा लेनी है दोनों तरफ।
उसके बाद सेम वैसे ही जैसे हमने रफ एजिस को फिनिश किया था, simple कपड़े की पट्टी से रफ एजिस को हम फिनिश कर लेते हैं दोनों तरफ से। देखिए तो दोनों तरफ रफ एजिस फिनिश हो गए। तो अब बैग को सीधा कर लीजिए और हम इसकी साइड वाली सिलाइयाँ लगाएंगे। तो देखिए कितना प्यारा हमारा बैग बन गया है। तो चलिए साइड का इसकी सिलाई लगाते हैं। एक पॉकेट यहाँ बन गई, एक ज़िपर पॉकेट यहाँ पे बन गई देखिए, और काफ़ी अच्छे बड़े साइज़ की बनती है। तो अब हमें साइड देखिए, ये कॉर्नर पकड़ना है आपको बिल्कुल सीध में और यहाँ पे आपको लगा लेनी है सिलाई। यहाँ से लेके देखिए इस तरीके से रखते हुए सिलाई लगा लीजिए। इससे इसकी शेप बहुत अच्छी आती है, कॉर्नर्स बहुत अच्छे से बन जाते हैं देखिए। तो ये मैंने सिलाई लगा ली। अब सेम ऐसे ही इस तरफ भी सिलाई लगानी है और बाकी के जो दो कॉर्नर्स हैं उस पर भी लगानी है। तो चारों कॉर्नर्स पर हम इसी तरीके से सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए चारों कॉर्नर्स पर हमने सिलाई लगा ली है और इस तरीके से ये हमारा बैग बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अगर आप इसे ऊपर की तरफ ज़िप नहीं लगाना चाहते तो इस बैग को आप एज it is use कर सकते हैं। देखिए दोनों साइड्स आ गई, जिपर पॉकेट आ गई और ये हमारा बैग देखिए रेडी हो गया। अब ज़िप कैसे लगानी है वो बता देती हूँ। ज़िप ले ली, उसमें दो रनर डले हुए हैं। ज़िप आपको एक्स्ट्रा लेनी है, जितना भी आपका आ रहा हो उससे फाइव इंच एक्स्ट्रा। और सबसे पहले हमें ज़िप को दोनों कॉर्नर से इसके फिनिश कर लेने हैं। तो दो पट्टियाँ ली हैं मैंने कॉर्नर्स फिनिश करने के लिए। तो ये दो इंच और 2.5 इंच के करीब है। तो इसे रखना है देखिए इस तरीके से और ऐसे फोल्ड करते हुए सिलाई लगानी है। उसके बाद दूसरी तरफ को फोल्ड करते हुए हम इसे फिनिश कर लेंगे। बेसिकली आपको ज़िप को एक पट्टी से फिनिश करना है। ये देखिए, तो दोनों तरफ से हम इसे इसी तरीके से फिनिश कर लेंगे। तो देखिए हमने फिनिश कर लिया। तो बहुत ही simple तरीके से अब आपको ज़िप अटैच करना बता देती हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, बैक का सेंटर पॉइंट आपने ऑलरेडी लिया हुआ था, हमें लेना है ज़िप का सेंटर पॉइंट। तो बहुत ही easy तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ। देखिए ज़िप का सेंटर पॉइंट ले लिया और जस्ट आपको क्या करना है, देखिए ये हमारा बैग है सीधी तरफ, यहाँ से लेके यहाँ तक आपको ज़िप को अटैच करना है। इसे हम इस तरीके से करेंगे। देखिए ये हमारा आ, आ गया ज़िप का सेंटर पॉइंट। इसे ऊपर की तरफ कीजिए, सेंटर पॉइंट को सेंटर पॉइंट से मिलाइए और यहाँ इसे तीन तरफ से पिन कर लीजिए। अभी मैं आपको सिलाई मशीन पे भी सिलाई लगा के दिखाऊंगी। तो पहले मैं आपको पिन करके क्लियर कर देती हूँ कि कैसे करना है। देखिए यहाँ से पिन कर लिया सेंटर से और एक पिन यहाँ लगा लीजिए साइड में, यहाँ तक कॉर्नर तक हमारी सिलाई लगनी है। तो एक पिन मैं यहाँ लगा लेती हूँ कॉर्नर में और एक सिलाई लगनी है हमारी यहाँ तक, देखिए इस कॉर्नर तक। तो जस्ट ज़िप को मैंने नीचे की तरफ रखा है और हम उसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए तीन पिन मैंने लगाई थी आपके सामने, अब जस्ट simple इस पर आपको सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए इस तरीके से रखना है सिलाई मशीन में और यहाँ वाली पिन मैं निकाल देती हूँ, यहाँ से हम सिलाई लगाना शुरू करेंगे। और दूसरा जहाँ तक हमने पिन लगाई है, जहाँ तक हमारी साइड है, वहाँ तक आपको इस पर सिलाई लगा लेनी है। तो मैं सिलाई लगा लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। यहाँ से लेके दूसरे एंड तक। तो देखिए हमने सिलाई लगा ली, एक ये देखिए तो बिल्कुल अच्छे से। अब दूसरी तरफ की ज़िप कैसे लगानी है वो बताती हूँ। देखिए तो वही सेंटर पॉइंट का निशान है, ज़िप को आपको खोल लेना है ताकि ईज़िली सिलाई लग जाए। फिर मैंने इसे पलट लिया, देखिए इस तरीके से, और ज़िप को भी पलट लिया। और यहाँ पे हम फिर से तीन पिन लगा लेंगे और फिर से वैसे ही हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए वैसे ही बिल्कुल कॉर्नर तक। अब यहाँ से लेके फिर से यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगा लीजिए। तो देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगा ली और ये बैग हमारा देखिए विद ज़िप बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो ज़िप को हमने देखिए जस्ट ऊपर से अलग से इंसर्ट किया है, तो आप चाहें तो इस बैग को ज़िप के साथ या बिना ज़िप के साथ बना सकते हैं। नीचे से काफ़ी अच्छा वाइट बॉटम, काफ़ी अच्छे साइज़ का हमारा ये बैग बना है। ऊपर की तरफ से दो रनर्स के साथ देखिए इस तरीके से ज़िप लगाई है, वाइड ओपनिंग है और ये प्यारा सा क्यूट सा बैग बनके हमारा रेडी हो चुका है। तो सिंगल पीस ऑफ फैब्रिक से बना है और देखिए काफ़ी अच्छे बड़े साइज़ की पॉकेट बनी है, जिपर पॉकेट। आप चाहें तो जो पीछे की तरफ मैंने simple पॉकेट लगाई है उसे भी सेम मेथड फॉलो करके जिपर पॉकेट बना सकते हैं। तो दो ज़िपर पॉकेट बना लीजिए, जैसे मैंने बनाया है वैसे बना लीजिए। तो बहुत ही easy है बनाना। और ये क्या साइज़ बना है मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, फिर भी एक बार दोबारा से आपको इसका साइज़ बता देती हूँ। तो ये है फोर्टीन इंच और इसकी लंबाई है अप्रॉक्सीमेट 12.5 इंच और सिक्स इंच के करीब इसका बेस बना है। तो काफ़ी अच्छे साइज़ का हमारा ये बैग रेडी हो चुका है। तो I hope आपको ये बैग का डिज़ाइन अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.